हेलो फ्रेंड्स होमेट के राप्टिंग में आपका स्वाकत है आज इस वीडियो में मैं आपको थाल पोस्ट बनाना बताऊंगी कैसे बनाते हैं इसके लिए मैंने थिरी कलर्स की बूर ली है थिरी पॉइंट फाइब मिलीमीटर का मैंने क्रोश्य हुग लिया है सिक्स नंब इसमें रिंग बनाऊंगे यह मैंने रिंग बना ली है अब रिंग में मैं फोर की चेन बनाऊंगे फोर की चेन बनाना है वन टो थिरी और एक यह फोर यह मैंने फोर की चेन बना ली है अब फोर की चेन बनाने के बाद मैं इसमें डबल क्रोश्या डालोंगे इस तरह से मैं और यह ड़बल क्रोश्या डालती है कि भी इस टारा लोगी हो यह जोगए है तो चैन को भी मैंने кап s क्रोशिया में काउंट किया है कि क्रेटे पढ़ गए 12 डबल क्रोशिया वन्ह दर्फार्ट गें 13 डव्सफिर में 12 ट्रोब वेतल हमों, अब देखिए, मैं इसको सिलिपिस्टिच लेते विए जाइन कर दूँ गी, इसमें मैंने यह त्रोब नर्वब नाद्ये दोग दिया हैu, और बीज में बन की जेन देखे में सिलीप इस्टिछ लेते वे जॉइन कर देए 1 तू थरी यहां पार करना है। तरह से जॉइन करना है तके मैंने इसको जॉइन कर दिया है । यह धेचाश से आगया है कि अब देखिए मैं इसको रिंग को टाइट कर देती हूं कि इस तरह से यह मैंने 12 डवल क्रोशिय डालती है इस तरह से यह रिंग बनकर आ गई है सर्कल अब देखिए मैं इसकी सेकेंड रो बनाती हूं है कि एक है कि सेकेंड डौ बनानी है इस तरह से आग को बढ़ाना है सेलिप स्टिम्स लेते हुए और वान वर्यकु तो 3 है थिरी की चेशिट ऋडवल क्रोश्य देखिए यह हो गये है, two double crochet, chain और double crochet, chain को भी मैंने double crochet में count किया है, फिर one chain लेना है और यहाँ पर डालना है, two double crochet, one double crochet और एक यह two double crochet, फिर one chain और two double crochet, इसी तरह से रोको कंप्लीट करना है तो डबल क्रोशिया और बीच में बन चेन देखिए बन चेन और तो डबल क्रोशिया कर देखिए इस तरह से आएगी यह रोबन कर देखे इस तरह से मैंने टू टू डबल क्रोशे डालते हुए और बीच में बंकी चेन इस रोको भी कम्प्रीट कर दिया अब इसको मैं सिलिप इस्टिच रेते हुए जॉइन कर देती हूँ यहाँ पर इस तरह से वन चेन लेकर जॉइन करना है इस तरह से मैंने इसको जॉइन कर दिया है इस तरह से यह रोवन कर आ गई है अब देखिए मैं इसके तीसरी रोव बनाती हूँ इसलिप इस्टिच लेते हुए आगे बढ़ाना इस तरह से वन टू थरी थरी की चेन थो डबल क्रोशिया और यह टू डबल क्रोशिया तेक है टोटल हो गए हैं यह थिरी डबल क्रोशिया फिर वन चेन यह थिरी डबल क्रोश है वन चेन और थिरी डबल क्रोश है वन टू और एक यह थिरी वन चेन थिरी डबल क्रोश है देखें इसी तरह से थिरी थिरी डबल क्रोश है और बीच में वन की चेन डालते हुए रोग को कम्प्लीट करना है वन चेन थिरी डबल क्रोश है वन टू और यह थिरी यह मैंने थिरी डबल क्रोश है डालते है फिर बन चेन अब देखें मैं इसको सिली पिस्टिच लेते हुए जॉइन कर देती हूँ इस तरह से मैंने इसको जॉइन कर दिया है देखें इस तरह से यह रोबन कर आगे है तेसरी रोबन कर आगे है अब देखें मैं इसकी फॉर्थ रो बनाती हूँ कि असलिए पिस्टिक रहे यह एक बड़ाना इस तरह से तीह आगे पो बढ़ाथे हां एसकी इसके बंटी थरी ठीकी जेयर बोल्ग्रोशिय अ ओने डूबल क्रोशिय चे इन को मैंने ड्बल क्रोशिय मी कायंट किया है फिर वंच यह वार्ट डूबल तो डबल क्रोशिया तो डबल क्रोशिया फिर बन चेंट डबल क्रोशिया तो टोल हो जाएंगे यह 4 डबल क्रोशिया फोर डबल क्रोशिया बन चेन और फोर डबल क्रोशिया देखिए इसी तरह से फोर फोर डबल क्रोशिया डालती हुए रोको कम्प्लीट करना है पर टालना है फोर डबल क्रोशिय हिए वजाइसा में लुटका अब देखिए इसको सिली पिस्टिच लेते हुए जाइन खोर देती हूँ इस तरह से जाइन कर देना है ट송अ मैंने मांने जाइन कर दिया से आ लगई है धी रोस बन कर लाएग कर दिखिष में मैं रैड कलर लगाती हूँ बन ऑक टू को थिरी تरी की चेन ऑडबल क्रोश को स hammond में धुरिद three दीघ्न को बिला कर जीन लेना यहां पर दालना है ड्मक्रोश 건데 12 का ट लिए तू डबल क्रोशिया देखिए फिर बन चेन वन डबल क्रोशिया तू डबल क्रोशिया और बन चेन पूरी रोमे डालना इस तरह से तेखिए बन चेट और टू डबल क्रोशिया बन और एक ये टो फिर बन चेट अब देखे मैं इसको सिली पिस्टिच लेती हुए जॉइन कर देती हूं यहां पर जॉइन करना है अ की गल्स थरह स्य मैंने इसको जॉइन कर देती है को सिली पिस्टिच लेते हुए बढ़ मैं इस थरह से अचाब इस थागे को में कर नीभे इस तरह से के कट कर देना है इस तरह से अब मैंने यह ना बना लिया है देखिए अब इसमें में दूसरा कलर लगाती हूँ कर चेंज करना है चेंज करना है बन तू और यह थिरी थिरी की चेंड और डबल क्रोशिया बन डबल क्रोशिया और एक यह टू डबल क्रोशिया देखिए ही चेंज को मिलाकर हो गया है इसमें यह थिरी ढबल क्रोशिया है तुद डबल क्रोशिया डालना ही तू है और यह तीर dilemma है और थिरी डबल क्रोशिया दालना है यह यह टूद़र ग। क्यूद दूद आतरद में धेश्जान ऐस्चस इस तरह से आएंगे ये थिरी थिरी डबल क्रोशिया बंचे थिरी डबल क्रोशिया डालती गए अब बंचे लेना है अब देखे मैं इसको सिलिप स्टिच लेते हुए जॉइन कर दोंगी ये रोबी मैंने अब कम्पलीट करती है इस तरह से मैंने इसको जॉइन कर दिया है इसलिप स्टिच लेते हुए आगे बढ़ाना है इस तरह से इस तरह से ये रोबन कर आ गई है अब देखे मैं इसकी अगली रोबनाती हूं नेक्स्ट रोब इस तरह से बनानी है बन टू थी अ रहना है थी टू दबल करम जोबाराम है कि इस दूु आछ यां मैं जो फोल्काराम्आए आ तेरत्व करई का गरीवार्च को जम जितने ये तोल कर आखिए और ये मैं कि यार्षी सिय Kaiser आखिए आगे भी थी डबल क्रोंगा कृशिए ढररा की से थी आखिए इस एम्लाना से थिरी थिरी डबल ग्रोश्या डालते हुए रूको कम्प्लीट करना है बंचेन और थिरी डबल क्रोश्या यह मैंने बंचेन ले ली है अब मैं इसको सिलिप इस्टिच लते हो जॉइन कर दूंगे इस तरह से मैं इसको जॉइन कर दूंगे इस तरह से मैंने इसको जॉइन कर दिया है अब स्लिप इस्टिच लेटीव आगे बढ़ाना इस तरह से इस तरह से मैंने इसको आगे बढ़ा दिया है कि इस तरह से बनकर आगई है यह रोग अब देखें में इसके अगली रोग बनाती हूं नेक्स्ट रोग यह वन टू थिरी थिरी की चेन और डबल क्रोश्या अब कर दू थो और यहां पर भी को बिच्ट रहलुआ हे उड्य टू बंचेन और टू डबल क्रोशिय तो डबल क्रोशिय फोर डबल क्रोशिय ढालती हुए रोको कम्प्लीट करना है बंचेन और फोर डबल क्रोशिय बंचेन अब मैं इसको सिली पिष्टिच लेती हुए जॉइन कर देती हुए इसको मैंने जॉइन कर दिया है इस तरह से आगे को बढ़ाना है कि अब यह रोवी मैंने कम्प्लीट करती है इस तरह से बन कर यह रोवी है कि दिखिए मैं इसकी नेट्स भू बनाती हुए वन टू थरी थरी की चेन और डबल क्रोशिय ते नहीं यह टू डबल क्रोशिय डालती है फिर बंचेन और टू डबल क्रोशिय क्यां ति इस तरह से बन चेन और टू डबल क्रोशिय तो टू डबल क्रोशिय डालती हूं रोपो कम्प्लीट करना है फृर बीच में बन की जिए ज़से बचेन टू डबल क्रोशिय यह तो अ और एक यह टो बन चेन और टू डबल क्रोश यह वन और एक यह टो तेकि मैं इसको बन चेन लेकर सिली पिश्टिच लेती हूं जोइन कर देती हूं देखें मैं जोईन करना है डागे को बढ़ाना है। तरह से धागे को यही पर कट कर देती हूं इस तरह से रोबन कर आगे है इस थाल पोस मैट इसमें दखी में रैट करें लगाती हूं कि राट कर लगाना है तो इस तरह से वन टू और ये थिरी कि ठीकी चेन और डबल क्रोश कर आए देखिए हो गए हैं चेन को बिलाकर टू डबल क्रोश कर बंचे लेना हैं तो डबल क्रोश कर दारा है इस तरह, बंचेन, टू डबल क्रोश, अब रेके टू, बंचेन, टू डबल क्रोश, देखे, इसी तरह से रो को कम्प्लीट करना है, बंचेन, टू डबल क्रोश, बंचेन, टू डबल क्रोश, पूरी रो में बनाना है, बंचेन, टू डबल क्रोश, फिर बंचेन, अब देखे, मैं इसको सिली पिस्टिच लेते हूं, जाइन कर देते हूं, इस तरह से इसको जाइन करना है, करते हैं तो बीशाइब करती है इसलिए पच्छेश नेटे रही आवे को इस तरह से बढ़ाणा है है को इस तरह से गात कर देना है यह देखिए यह अग्ली रो बनाती हुग नेक्स्ट रूब इस तरह से बनानी है। देखिए, अब मैं नेक्स्ट रो बनाती हूँ, बन, टू, और ये थिरे देखिए, ये मैंने थिरे की चेन बना ली है, देखिए मैं डालूँगी डबल क्रोश्या, वन डबल क्रोश्या, ये तू डबल क्रोश्या, देखिए, मैंने इसमें ये थिरी डबल क्रोश्या डाल दिये ह। वन चेन लेना है, थिरी डबल ग्रोश्या डलना, वन, पूं कि अपरे टू और ये थिरी हूर favour and chain, ओनपरेखिए, अणब कापिए CE? झरैन आए है थिरी डबल क्रोश्य देख इसी तरह से थिरी डबल क्रोश्य ढालते हुए थिरी रो बनानी है बन टू थिरी रो में बनाऊंगी थिरी डबल क्रोश्य डालते हुए और बन की चेन इस तरह से आगे को बनाऊंगी एक इसतरे से मैंने यह 3 km कम्प्लीट करती हैं 3 woon chain 3 SH 2 में इसी तरह से मैंने डालें अब दीक है मैं नेक्स्ट रो को बनाती हूं कि अगली रो बनानी है बन टू और यह थ्री थ्री की चेन डबल क्रोश यह बन डबल क्रोश यह और यह थ्री डबल क्रोश यह थ्री डबल क्रोश यह डाल दिये हैं वन चेन और थ्री डबल क्रोश यह और यह थ्री डबल क्रोश यह थ्री डबल क्रोश यह थ्री डबल क्रोश यह बन चेन इस तरह से बुनते हुए पूरी रोपों कम्प्लीट करना है अब देखिए यह रोबी मैंने कम्प्लीट कर दी है अब सिलिप स्टिच लेते हुए जॉइन कर देती हूं इस तरह से जॉइन कर देना है ते यह मैंने जॉइन कर दिया है अब देखिए शीलिप स्टिच लेते हुए आगे बढ़ाना इस तरह से देखिए अब मैं यह थागा कट कर देती हूं मैंने दावे को कट कर दिया है इस तरह से यह बन कर आ गई है अब देखिए इसमें मैं यलो कल लगाती हूं बन टू थरी कर देखिए और यहां पर डालना है सिंगल क्रोशिया इस तरह से फिर बन टू थरी फॉर फाइब शिक्स कर शिक्स की चेन की चेन और यहां पर टालना है सिंगल करोशिया इसी तरह से इसी शिक्स शिक्स की चेन बनाती हुए रोकों कम्पलीट कर ना है। इस तरह से सिंगल क्रोशे लेकर बुनना है वन टू थरी फॉर फाइब और एक यह सिक्स की चेन अब देखिए मैं इसको यहां पर जॉइन कर देती हूँ इसको मैं जाइन कर दिया है मैंने यहां पर अब यह रोबी मैंने कंप्लीट कर दी है इस तरह से आई है यह बन कर फिर सिली पिस्टिच लेते हैं आगे बढ़ाना इस तरह से अब आगे बढ़ा दिया है इस तरह से सिंगल क्रोशय लेना है और फिर देखिए यहां पर ट्वैल डबल क्रोशय डालना है इस चेन में 9 2 3 4 5 6 7 एट, नाइन, टैन, अलेवन, और एक यह ट्वैल, देखिए, इसमें मैंने यह ट्वैल डबल क्रोशिया डालती है, इस तरह से आए, फिर देखिए, इस तरह से यहाँ पर सिंगल क्रोशिया लेकर पुनना है, चेन में, और फिर यहाँ पर इस वाली चेन में, ट्वैल डबल क्रोशिया डालना है, बन, टू, थ्री, देखिए, मैं इसका बोर्डर बना रही हूँ, मैट का थाल पोस का बोर्डर बना रही हूँ, थ्री, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, और यह किया ट्वैल, देखिए, इस पर सिंगल क्रोशिया बना रही हूँ, पर सिंगल क्रोशिया बना रही हूँ, इस पर भी मैंने यह ट्वैल डबल क्रोशिया डालती है, इस तरह से ट्वैल, ट्वैल, डबल क्रोशिया डालते हूए, रोपो कम्प्लीट करना है, अब देखिए, यहाँ पर डालना है, सिंगल क्रोशिया इस तरह से, और यहाँ पर डालना है, ट्वैल, डबल क्रोशिया, आज दो दोपने आज पाना है इत्पैंट प्रहे हई उना कर दोटेंग ये दोपथ ये ये फिर अजे ये उना है कि देखिए इसमें मैंने ये 12 डबल किरोशिया डाल दिये है कि देखिए मैं इसको सिली पिस्टिच लेते हुए यहां पर जॉइन कर देती हो यहां पर जॉइन करना है कि इस तरह से मैंने इसको जॉइन कर दिया है कि मैं इसको यहीं पर कट कर देती हूं कि देखिए इस तरह से यह बोडल बनकर आगे ऐगा है तो दिखेए यह मैट भी थाल पोस्ट भी इस तरह से बनकर आ गया है इसको आप थाल पोस भी बना सकते हैं और टेबल मैट भी अब देखिए मैं इसमें ग्रीन कलर लगाती हूँ एक और रो बनानी है इसकी अब ये पोडो बनानी है इसकी बोडर फे किनारी बनानी है बोडर की तो इस तरह से बनाना है बंचेन और सिंगल क्रोशिया इस तरह से सिंगल क्रोशिया लेकर बुना है पूरी रो में तो दो हुसे है इस तरह से आएंगे इस इस सिंगल क्रोशिय थे थे हैं इस तरह जाएंगे इस थे स्टेन वी आप याप आप आप आपसा ए ठोग में आप आप ने जाय जाए इस तरह से डाले हैं मैंने ये सिंगल करोशिया की ऑ journalists कि अ घो मुंग नहीं रह से रह से रहा हो थाह थाभ मुझे की कषहरा च करトा है ठाले हम फ़िया है का नहा है कि अ कॉलते घ narcडिता पहला है आप रहा हैा है आप उननकर चो खिया झाल welche दंटा तो को सब्सक्रादा है अब मैंने ये सिंगल क्रोश्य लेकर पूरी किनारी इसकी बनाती है बोर्डर बनातिया है अब देखिए मैं इसको जोईन कर देती हूं उसलिए पिस्टिच लेते हुए इस तरह से जोईन करना है मैंने इसको जोईन कर दिया है अब इस तरह से मैं इसको कट कर देती हूं इस तरह से मैंने इसका ये बोर्डर भी बना दिया है और देखिए ये मैट कंप्लीट हो गई है आप इसको थाल पोस्ट भी बना सकते हैं और मैट दोनों आप इसको बना सकते हैं अगर आपको ये वी झाल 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 झाल